September we met. I could tell.
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? tarot lovers 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। तो गाइस लेकर आई हूँ आज कलेक्टिव रीडिंग आप सभी के लिए। कंटिन्यूसली बहुत दिनों से पिक अ कार्ड रीडिंग कर रही हूँ, तो आज शॉर्ट रीडिंग यानी कि कलेक्टिव रीडिंग आप सभी के लिए होने वाली है। देख लेना गाइस कि जो सिचुएशन या जो निकल कर आती है रीडिंग में आपके साथ कितना मैच होता है वो सिचुएशन, ठीक है। आज की रीडिंग का जो टाइटल है थोड़ा अजीब है, थोड़ा डिफरेंट है। देखते हैं कि who is your secret admirer. जी हाँ, इसका जो हिंदी में अर्थ होता है वो ये है कि गुपचुप तरीके से आपका कोई प्रशंसक है क्या। admirer का मतलब होता है प्रशंसक, जो आपको पसंद करता है, करते हैं, जो आपको लाइक करते हैं, पर वो आपको आपके सामने आकर वो चीज़ें बता नहीं पा रहे हैं या हिचकिचा रहे हैं। तो कौन है वो व्यक्ति जो सीक्रेटली आपको पसंद करते हैं, आपके प्रशंसक है, आपके शुभचिंतक है, आपके फैन है, आपके लवर भी हो सकते हैं कि वो आपको प्यार करते हैं। तो कौन है जो मन ही मन दिल ही दिल आपको पसंद कर रहा है, आपका प्रशंसक है, फैन है, ठीक है। तो इसी पर आज की बहुत ही शानदार कलेक्टिव रीडिंग मैं करने वाली हूँ। इससे आपको कुछ जानकारी भी मिल जाएगी कि वो व्यक्ति कौन है। तो आप प्लीज़ स्टार्ट हो जाइए मैनिफेस्टेशन के साथ, प्रेयर्स के साथ, दुआओं के साथ। ऊपर वाले के सामने आप जो है अपने दिल की बात रखिए और देखिए कि ऊपर वाला आपकी कैसे मदद करता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी कलेक्टिव रीडिंग। किसी भी जेंडर के लिए रीडिंग हो सकती है, मेल फीमेल, या फिर आप किसी भी कनेक्शन में हो, इट डजेंट मैटर, आप जानते ही हो। तो चलिए देखते हैं कि क्या निकल कर आता है। सबसे पहले उस इंसान की एनर्जी को हम चेक करेंगे इस डेक से, क्योंकि चेक करना बहुत ज़रूरी है। इससे हमें बहुत सारी चीज़ों का खुलासा होता है, उस इंसान के बारे में पता चलता है। Who is your secret admirer, कौन है आपका प्रशंसक और आपको मालूम ही नहीं। चोरी चोरी दिल तेरा चुराएँगे, अपना तुझे हम बनाएँगे, धीरे धीरे पास तेरे आएँगे, आके दूर फिर न जाएँगे। ऐसा ही कुछ। चोरी चोरी आपको पसंद कर रहा है, चोरी चोरी आपका दिल चुराना चाहता है, चोरी चोरी आपके करीब आना चाहता है। कौन है वो व्यक्ति? वाओ, जैसा रीडिंग का टाइटल वैसा ही कार्ड निकल कर आया है। मैंने आपसे कहा था, बस ये कहा था अभी कि टॉपिक ये है कि कौन है आपका प्रशंसक जो चोरी चोरी चुपके चुपके आपको बहुत ज़्यादा पसंद करता है। तो देखो इस व्यक्ति के तो थ्रोट चक्रा में ही ब्लॉकेज नजर आ गया है। देखो ये जो फिफ्थ चक्रा आर्कएंजल गैब्रियल का कार्ड होता है नंबर थर्टी नाइन, नंबर तीन और नौ भी इंपॉर्टेंट आपके लिए नजर आया है। तो इस व्यक्ति को बोलने में, ये व्यक्ति आपका प्रशंसक है, ये व्यक्ति आपको लाइक भी करते हैं, ये व्यक्ति आपको बहुत ज़्यादा एडमायर भी करते हैं, पर इस व्यक्ति को आपके सामने आकर कहने की ज़रूरत ही नहीं होती। ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा हिचकिचाता है या ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा शर्माता है, दिल की बात जुबान पर आ नहीं पाती है, कुछ चीज़ें ऐसी है जो रुक जाती है। मतलब मन इसका इतना होता है कि दिल का जो, दिल के, दिल के अंदर जो आपके लिए फीलिंग है, आपके लिए जो भावनाएं हैं, उसे जुबान का साथ नहीं मिल पा रहा, उसे शब्दों में वो व्यक्ति पिरो नहीं पा रहा, शब्दों से वो व्यक्ति आपके सामने आकर कह नहीं पा रहा, क्योंकि इस व्यक्ति को या तो बहुत प्रॉब्लम होती है, कम्युनिकेशन को लेकर प्रॉब्लम होती है, बात करने को लेकर प्रॉब्लम होती है, कुछ चीज़ें हैं जो डर के साए में ये व्यक्ति चला जाता है, है ना। यानी कि कहते हैं ना कि गले में खिचखिच, जी हाँ बिल्कुल ऐसा ही कुछ हालत है इस व्यक्ति का कि इसके भी गले में कुछ खिचखिच है जो निकल नहीं पाता है। मन का प्यार, भावनाएं, admirer जो भी है, प्रशंसक है, इस, इसके मन में आपके लिए जैसी भी फीलिंग है वो नहीं निकाल पा रहा, ये व्यक्ति बोल नहीं पा रहा। थ्रोट चक्रा ब्लॉकेजेस का तो ये कार्ड है पास्ट में, है ना, पर अगर अभी हम देखें तो ये तो बिल्कुल ब्लॉकेजेस खुलने की एनर्जी होती है। तो ये व्यक्ति जो आपको सीक्रेटली बहुत पसंद कर रहे हैं, आपके प्रशंसक है, ये व्यक्ति बहुत जल्दी अपने मन की बातों को उजागर करने वाला है, इजहार मोहब्बत करने वाला है। आपके सामने आकर ये व्यक्ति जो मन ही मन आपके लिए महसूस करता है ना, आपकी बहुत सारी चीज़ें इसे पसंद है, आपसे शायद ये व्यक्ति प्यार करता है या आपको लाइक करता है, आपकी कुछ चीज़ें इसे अच्छी लगती है, जो ये कह नहीं पा रहा है, तो वो थ्रोट चक्रा अब यहाँ पर जो है इस, इस व्यक्ति को वो आज़ादी मिलने वाली है, फ्रीडम मिलने वाली है कि दिल की बातों को ये अब जो है मुंह से आकर आपके सामने कह दे जो ये फील कर रहा है, उसे जो है शब्दों का सहारा अब इसे मिलने वाला है। यानी कि थ्रोट चक्रा, गले का जो चक्रा होता है जो रुका हुआ है, वो पोर्टल खुल चुका है, ओपनिंग हो चुकी है। तो अब ये सीक्रेटली आपको एडमायर नहीं करेगा, अब ये सीक्रेटली आपको पसंद नहीं करेगा, जो है वो आकर अब आपके मुंह के सामने ही ये व्यक्ति आकर आपकी प्रशंसा करेगा या आपको कुछ बताएगा। तो थ्रोट चक्रा ओपनिंग होने वाली है। अब तक अगर इसने नहीं किया था तो उसके पीछे का वजह यही था कि ये कर नहीं पा रहा था, इससे हो नहीं पा रहा था। तो चलिए अब देखते हैं कि यूनिवर्स की तरफ से क्या है। <clears throat> Who is your secret admirer? अब इस डेक से भी बहुत सारी चीजों का खुलासा हो जाएगा आपको कि ये व्यक्ति कौन है, आपका प्रशंसक कौन है गाइस। अगर आपको ये टॉपिक पसंद आया है तो इस पर मैं बहुत जल्द pick a card reading भी करूंगी ताकि आपको और क्लैरिटी मिले। कमेंट करके बताना अगर आपको pick a card reading इसी टॉपिक पर चाहिए तो।
कंट्रोल, यहाँ पर भी वही कार्ड, यहाँ पर गले में जो है खराश है, गले से निकल नहीं रही और यहाँ पर मजबूर हो रहा है कि अपने मन की इच्छाओं को, भावनाओं को जो है पहुँचा नहीं पा रहा आप तक। तो बहुत इन्होंने अपने आप को कंट्रोल कर रखा है, काबू कर रखा है। इस व्यक्ति से कंट्रोल नहीं हो रहा, इसका मन हो रहा है कि सारे के सारे जज्बात जो है आपके सामने आकर व्यक्त कर दे, आपके सामने आकर उड़ेल दे, आपके सामने आकर सब कुछ जो भी है वो बयां कर दे, पर ये व्यक्ति कर नहीं पा रहा। कहीं ना कहीं बहुत मजबूत इरादों वाला व्यक्ति भी नजर आता है। साथ ही साथ एक और इसकी जो है पर्सनालिटी के बारे में आपको बता दूं कि ये व्यक्ति जो भी है, इस व्यक्ति के अंदर मुझे दिखता है कि सहन शक्ति तो बहुत है, बहुत ज़्यादा सहन शक्ति है इस व्यक्ति के अंदर, पर जब इसके सहन शक्ति का बांध टूटता है ना, फिर इसके गुस्से से कोई नहीं बच सकता। मैं आपको कुछ बता रही हूँ, अगर आपके जान पहचान का ये व्यक्ति है तो आपको ध्यान देना है, क्योंकि इसके अंदर मुझे जहाँ पर सहन शक्ति नजर आई है वहीं पर जो है गुस्सा भी नजर आया है। <clears throat> फिर इसे कोई नहीं रोक सकता। ये व्यक्ति बहुत गुस्सेल स्वभाव का भी नजर आता है, यानी कि छेड़ो मत। इसका, इसका ये, इसका एक ऐसा तरीका है ना कि मैं जब, जब तक चुप हूँ तो मुझे छेड़ो मत, अगर तुमने मुझे छेड़ दिया उसके बाद फिर जो है तुम मुझे कंट्रोल नहीं कर पाओगे, मेरे गुस्से को तुम फिर सह नहीं पाओगे। तो इसे जो है गुस्सा बहुत आता है और इसे जो है सहना भी आता है, कंट्रोल भी करना आता है। तो अच्छा इस व्यक्ति का जो है मनोबल बहुत स्ट्रांग नजर आता है कि अपने गुस्से को खुद कंट्रोल करता है, अपनी इच्छाओं को खुद कंट्रोल करता है। और रही बात आपकी, तो आपके सामने आकर व्यक्त करने के लिए तो एक तो ब्लॉकेजेस यहाँ पर थ्रोट चक्रा का था, दूसरा देखो कितना मुश्किल हो रहा है इसको आपके सामने आकर बताने में, तकलीफ हो रही है। लेटिंग गो, तो ये वो व्यक्ति है जिसने आपको शायद किसी मायने में let go करने की कोशिश की है। ऐसा लग रहा है कि हो नहीं पाया, आप तक अपने दिल की बात बता नहीं पाए, आपको आप शायद समझ भी नहीं पाए इस व्यक्ति का इशारा। बहुत बार इसने शायद आपको हिंट्स देने की कोशिश भी की है, पर कुछ तो ऐसा हुआ है कि शायद ये व्यक्ति कामयाब नहीं हो पाया आपको लुभाने में या आपको कन्विंस करने में, आपको बताने में, इजहार करने में शायद ये व्यक्ति कामयाब नहीं हो पाया। तो शायद ऐसा लग रहा है कि इसने गिव अप भी कर दिया कि शायद वो मेरी बातों को कभी समझेगी नहीं या समझेगा नहीं, उसके पीछे भागने से जो है शायद अब कोई फ़ायदा नहीं। आ, शायद ये व्यक्ति चाहता था कि आप इसको इसको समझो या इसके मन की भावनाओं को जो है आप खुद समझो, ये बता नहीं पा रहा था और शायद आप समझ नहीं पा रहे थे। तो कहीं ना कहीं इस व्यक्ति ने अपने दिल की बातों को let go करने की भी कोशिश की है, यानी कि भूलने की भी कोशिश की है, पर शायद ये नहीं हो पाया। अब यहाँ पर एक अच्छा ऐसा ऐसा मौका आ रहा है ईश्वर की तरफ से इस व्यक्ति को कि ये आपके सामने आकर सब कुछ जो है बयां करे। ये व्यक्ति आपको ये भी कहेगा कि मैंने तु, तुम्हें जब मैं कन्विंस नहीं कर पाया, जब तुम मेरी बातों को नहीं समझ पाए, तो मैंने तुम्हें भूलने की भी कोशिश की थी। मैंने अपनी भावना को इतना ज़बरदस्ती अपने मन के अंदर दबा रखा था कि तुम कभी समझ भी समझ ही नहीं पाए, पर मेरे लिए बहुत मुश्किल हो रहा था वो समय कि मैं समझाने के लिए प्रयास कर रहा था और तुम समझने को तैयार नहीं थे। तो यहाँ पर जो है इस व्यक्ति का कहीं ना कहीं आपके साथ कनेक्शन दिखता है मुझे, क्योंकि ऐसे ही कोई इंसान किसी को let go नहीं करता। जब उसकी इच्छाएं पूरी नहीं हो रही होती, जब उसके हाथ में कुछ नहीं होता, तभी जाकर इंसान ना कंप्रोमाइज़ करता है या सरेंडर करता है, ईश्वर की मर्जी के आगे झुकता है। तो वही हाल इस व्यक्ति का भी हुआ है। चलिए और एक देखते हैं क्या है। नंबर आठ इंपॉर्टेंट है आपके लिए। कॉम्प्रोमाइज, वाह, नंबर सिक्स की एनर्जी आई है, कॉम्प्रोमाइज की एनर्जी आई है। कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि ये आपका प्रशंसक है, <clears throat> आपको आपके ऊपर जान भी देता है या जान छिड़कता है। आपको लेकर ये व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा जो है पॉजिटिव एनर्जी में भी था, पर कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि इस व्यक्ति का जो समय है या इस व्यक्ति का जो फीलिंग है आपके लिए ना गाइज, वो कहीं ना कहीं ये व्यक्ति पूरा नहीं कर पाया। कॉम्प्रोमाइज़ का कार्ड यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि शायद इसने जो है कॉम्प्रोमाइज़ की वजह से भी, किसी समझौते की वजह से भी शायद आपके करीब आने में जो है ये व्यक्ति नाकाम रहा है। कहीं ना कहीं तो कुछ तो समझौता इस व्यक्ति को ज़िंदगी में करना पड़ा है। शायद बताने में जो तकलीफ हो रही है आपको, उसके पीछे भी ये कॉम्प्रोमाइज़ की एनर्जी हो सकती है कि हो सकता है कि इसको किसी ने मना किया होगा कि आपके करीब ना आए, हो सकता है कि इसको किसी ने दबाया होगा कि आपको अपना मन का बात ना बताए, हो सकता है कि ये व्यक्ति आपको जानते हैं पर आपसे दूर जाने की हिदायतें इस व्यक्ति को दी गई है, कुछ बंदिशें इनके सामने रखी गई है, है ना, ताकि ये आपको जो है अपना अपना दिल का बात आपको नहीं बता सके, है ना। आपसे दूर करने के लिए जो है यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि कुछ ऐसा कुछ ऐसा कड़वा घूंट इसको पीना पड़ा है, क्योंकि यहाँ पर कंट्रोल का कार्ड उसी कड़वे घूंट को दिखाता है कि प्यार है किसी के साथ, पसंद करता है किसी को, पर उसे जो है भूलने के लिए यहाँ पर या तो मजबूर किया जा रहा है, और जब भूल नहीं पा रहा है तो नाकाम कोशिश है यहाँ पर लेटिंग गो का कर रहा है कि चलो जब समय आ गए आ जाएगा तब दिल की बात बता देंगे, अभी तो अपनी खुद की हालत ऐसी है, अभी तो अपने खुद की ज़िंदगी में जो है समझौता करके जीना पड़ रहा है। तो कहीं ना कहीं थोड़ी दिक्कतों वाली इस व्यक्ति की स्थिति यहाँ पर नजर आती है, जहाँ पर आपको बता ना पाना या आपको पसंद करते हैं ये बता ना पाना इस व्यक्ति का जिंदगी का एक जो है समझौता बनकर रह गया है। यानी कि जब कोई किसी को हासिल नहीं कर पाता या किसी को कोई बता नहीं पाता ना, तब ऐसे हालत में इंसान घुटने टेक देता है। तो वही हालत आपके इस व्यक्ति की भी नजर आई है। डिटेल में और भी रीडिंग करेंगे जिससे हमें और भी चीज़ों का खुलासा हो जाएगा कि ये व्यक्ति आखिर कौन है जो आपको इतना पसंद कर रहा है, पर बार बार जो है कुछ ऐसा हो रहा है कि ये व्यक्ति गिव अप कर रहा है। गिव अप करने की एनर्जी यहाँ पर नजर आई है। <clears throat> So who is your secret admirer? क्या आप इस व्यक्ति को जानते हो जिसे बातों को एक्सप्रेस करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, या फिर जिसके ऊपर अंदर गुस्सा बहुत है पर उतना ही ये व्यक्ति शांत बाहर से नज़र भी आता है, कंट्रोल करता है, या कोई एक ऐसा व्यक्ति जिसने समझौते की वजह से या किसी बहुत बड़ी प्रॉब्लम की वजह से जो है आपको let go किया है, आपको भूलने की कोशिश की है। हो सकता है इस व्यक्ति का आपके साथ कोई पहला कनेक्शन रहा हो। क्या आप ऐसे किसी व्यक्ति को जानते हो? आपका कोई पास्ट है, कोई अतीत है, या आपका कोई एक्स है, या फिर कोई नया कनेक्शन है जो आपको अप्रोच कर रहा है, जो आपके साथ घंटों बातें करने की कोशिश कर रहा है पर दिल की बात नहीं बता रहा। क्या आप ऐसे किसी व्यक्ति को जानते हो? देख लो, मैं आपको कुछ नंबर्स भी मैंने आपको दिए हैं। नंबर आठ है, नंबर छः है, नौ है, तीन है। ये इस व्यक्ति का बर्थ मंथ या बर्थ डेट भी हो सकता है गाइज। देखो यहाँ पर भी वही रुका हुआ कार्ड आया है, नाइट ऑफ पेंटिकल्स। मैं जाऊं कि ना जाऊं, मैं जाऊं कि ना जाऊं, मैं बोलूं कि ना बोलूं, मैं कहूं कि ना कहूं, मैं समझा पाऊंगा या नहीं समझा पाऊंगा, वही दुविधा यहाँ पर इस व्यक्ति की नजर आती है। बेचारा प्रशंसक है आपका, आप इनके लिए बहुत मायने रखते हो। वैल्यू का कार्ड आया है, पैसे का कार्ड आया है, यानी कि आप इस व्यक्ति के लिए बहुत मायने रखते हो। थ्री ऑफ सोर्ड्स, वाह। देखते हैं ये व्यक्ति कौन है। वर्ल्ड, देखो साइकिल ही है आप दोनों के बीच में। जब साइकिल आता है बीच में, डेथ भी आ गया साइकिल के साथ साथ। लो कर लो बात। आपका और इसका तो बहुत गहरा रिश्ता है, बहुत गहरा कनेक्शन है गाइस। दूसरे डेक का भी मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। देखते हैं कौन है ये व्यक्ति। अब कनेक्शन तो ऑलरेडी नजर आ गया आप दोनों के बीच में, पूर्व जन्म का कनेक्शन है, पास्ट लाइफ कनेक्टेड हो आप लोग। इस जन्म से भी ज्यादा पिछले जन्म का रिश्ता आप दोनों के बीच में दिख चुका है यहाँ पर। नया रिश्ता, नया कनेक्शन बिल्कुल नहीं, no N O no. Death का कार्ड आ जाता है तो समझ लो पुराना कनेक्शन, रिश्ता। स्ट्रेंथ, वाव।
Nine of wands, फिर से वर्ल्ड का कार्ड वर्ल्ड के कार्ड के नीचे ही आया है। वाह, ये तो बहुत अच्छा लाइफ साइकिल है आप दोनों का। सेवन ऑफ वैंड्स, क्या बात है गाइस, क्या बात है। अब बॉटम के कार्ड को अगर दिखा देती ना तो आपको समझ में आ ही जाता कि ये व्यक्ति आखिर कौन है। <laughs> उफ, इस डेक से भी मैं दो कार्ड्स ले रही हूँ गाइस। हो मेरा दिल था खेला तूने खेल कैसा खेला, तेरी याद में जागू रात भर। हार के जीतने वाले को कहते हैं बाजीगर। और यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही संकेत मिल रहा है कि किसी ने आपको हराया है, खुद भी हारा है, हार कर जीतना चाहता है, हार कर आपको पाना चाहता है, खोकर आपको पाना चाहता है, आपका प्रशंसक है, आपको पसंद करता है। Seven of Pentacles, Queen of Swords, okay. Nine of Cups की energy bottom of the deck में है। तो गाइस चलिए अब साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। मेजर अरकाना का अरकाना का स्कॉर्पियो और मेजर अरकाना का लियो आज खास हो सकता है। इसके अलावा हमारे पास एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, earth sign Taurus, Virgo, Capricorn, वृषभ, कन्या, मकर राशि। We have fire sign Leo, Sagittarius, Aries, Singh, धनु और मेष राशि। ठीक है, इतने ही साइन और एलिमेंट आए हैं, वाटर साइन नहीं आया है। तो ये व्यक्ति कौन है जो आपका आपके आपके प्रशंसा करता है, आपका प्रशंसक है, दिल ही दिल मन को मार कर अपने भावनाओं को काबू करके कंट्रोल करके, है ना, जब कोशिश करता है नहीं हो पाता तो फिर जो है आपको भूलने की भी कोशिश करता है और कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ का, समझौता का रिश्ता हो सकता है इस व्यक्ति का आपके साथ। तो कौन है ये व्यक्ति? वो है जिसके साथ आपका बहुत पुराना, बहुत पुराना, बहुत ही पुराना रिश्ता चल रहा है। और ये रिश्ता कहीं कभी भी ये मत समझना कि इस जन्म में बना है। हाँ, ये हो सकता है कि आप इस व्यक्ति को इस जन्म में मिले हो, इस व्यक्ति को अभी आपने जाना है, पहचाना है, या कभी आप इससे मिले भी नहीं हो, पर ईश्वर आपको बस ये समझाना चाहते हैं कि ये प्रशंसक आज आपका आज से नहीं है, बहुत पहले से है। क्योंकि यहाँ पर देखो डेथ का कार्ड आया है, साइकिल, साइकिल आपका तो उस जन्म से ही चलता आ रहा है जो अभी तक खत्म नहीं हुआ है, समझ गए। पहले भी अगर मैं आप दोनों के कनेक्शन के बारे में, पास्ट लाइफ के कनेक्शन के बारे में बताऊं तो यहाँ पर दिख रहा है कि कुछ अधूरी इच्छाएं रह गई थी आप दोनों की, कुछ अधूरे रिश्ते रह गए थे आप दोनों के। ये वो व्यक्ति है जो उस जन्म में भी संतुष्ट नहीं हो पाए, इस जन्म में भी <clears throat> ये व्यक्ति संतुष्ट नहीं हो पाए, क्योंकि इसने इस जन्म में भी जो है आपको खो दिया है, ऐसा दिख रहा है यहाँ पर। क्योंकि डेथ का जो कार्ड आया है ना, वो इस जन्म की बात भी बता रहा है कि आप दोनों के बीच में भी जो है एक कोई ना अच्छा खासा कोई ना कोई एक कनेक्शन था, रिश्ता था, आप दोनों के बीच में कुछ बना था, आप दोनों ने एक इतिहास रचा था, आप दोनों के बीच में कुछ कहानी बनी गई थी, पर वो चीज़ें अब यहाँ पर एंडिंग हुई नजर आती है। ये एंडिंग पास्ट लाइफ में भी हुई थी, ये एंडिंग इस जन्म में भी आप दोनों के बीच में हो चुकी है। तो ये बताता है कि इतिहास तो कोई मामूली नहीं है। पास्ट में भी कंप्लीट लव स्टोरी कह लीजिए या रिलेशनशिप की स्टोरी कह लीजिए पूरी नहीं हो पाई। इस जन्म में भी जो है आप दोनों के बीच में एक इतना मजबूत लाइफ साइकिल चल रहा है जिसे पार करते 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 शायद ये व्यक्ति भी अब थक चुका है, आप भी थक चुके हो, और शायद इस व्यक्ति ने भी जो है आपको भुलाने की कोशिश की है और आपने भी शायद इस व्यक्ति को भुलाने की कोशिश की है। ऐसा लग रहा है कि आप इस व्यक्ति को, जैसा कि डेथ के कार्ड ने बताया ना कि एंडिंग हुई है, तो एंडिंग का मतलब क्या है, बिगनिंग तो किसी वक्त हुई थी, शुरुआत तो किसी वक्त हुई थी, जान पहचान भी किसी वक्त आपकी इस जन्म में हुई थी इस व्यक्ति से, आप दोनों मिले हो, आप दोनों ने जो है मिलकर एक जो है एक अच्छा खासा एक स्टोरी बनाया है, है ना, मिलने का, पहचान करने का, शायद रिलेशनशिप प्यार का भी था आप दोनों के बीच में, पर वो चीजें टिक नहीं पाई, ना उस जन्म में टिक पाई ना इस जन्म में टिक पाई, क्योंकि डबल साइकिल आप दोनों का लाइफ जर्नी का यहाँ पर चल रहा है जो अभी भी कंप्लीट नहीं हो पाया है। इसी की वजह से चीजें जो है बातें बन नहीं पा रही है, बातें बिगड़ रही है। ऊपर से ये व्यक्ति बहुत संकोच भी करता है, बता नहीं पाता है, मन की भावनाओं को बहुत डरा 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 रहता है, बहुत सहमा सा रहता है ये व्यक्ति। और भी चलिए मैं आपको और भी कुछ बताती हूँ। देखिए यहाँ पर ये व्यक्ति वो है जो मैंने आपको क्या कहा था ना कि हार के जीतने वालों को क्या कहते हैं, बाजीगर कहते हैं। ये फिल्म भी आपने देखी होगी, ये गाना भी आपने सुना होगा। तो यहाँ पर भी देखो नाइन ऑफ वैंड्स की कहानी उसी इतिहास को बताती है कि ऐसा नहीं है कि इस व्यक्ति ने आपको जीतने की कोशिश नहीं की थी, या फिर ऐसा नहीं है कि इस, इस इंसान ने आपके साथ जो है जान पहचान करने की कोशिश नहीं की थी। यहाँ पर तो एक हारा हुआ इंसान नजर आता है जिसने आपको पाया, खो दिया, है ना। ये व्यक्ति आया आपकी जिंदगी में, आपको दो चार दिनों की खुशियां इस व्यक्ति ने दी, दो चार दिनों का भ्रम दिया, दो चार दिनों के वादे दिए, दो चार दिनों के बाद जो है इस इंसान को ऐसा लगा कि आपके और इनके बीच में चलेगी नहीं, निभेगी नहीं, पटेगी नहीं, लाइफ आगे नहीं चल पाएगी। तो कहीं ना कहीं मैं देख रही हूँ कि इस व्यक्ति की वजह से ये रिश्ता फिर से जो है इसी एंडिंग पर पहुंच गया, यानी कि दी एंड हो गया, यानी कि ये व्यक्ति हार गया। पहले भी ये आपको हार चुका है, पहले जन्म में भी ये व्यक्ति आपको खो चुका है और इस जन्म में भी जो है इस व्यक्ति ने आपको गंवा दिया है। तो ये व्यक्ति जो है हार कर जो है अपने आप को बाजीगर नहीं महसूस कर रहा, ये व्यक्ति अपने आप को आपको हार कर जो है ये व्यक्ति खुद को जो है कहीं का भी किसी लायक भी जो है ये व्यक्ति नहीं महसूस कर रहा। बहुत ज्यादा आत्मसम्मान से ये व्यक्ति गिर चुका है। इस व्यक्ति को पता है कि आपके साथ जो इस व्यक्ति ने जो रिश्ता खोया है उसके खोने के बाद ये व्यक्ति भी जो है ज़िंदगी को जो है आसान तरीके से नहीं जी पाएगा। इसके मन में हमेशा वो खटास रहेगी, इसके मन में वो हमेशा ये दर्द रहेगा कि मैंने देखो कोई भी वादा पूरा नहीं किया, मैंने इस रिश्ते को बचाने की कभी कोशिश नहीं की, वक्त रहते ही अगर मैं अपने मन की बातें बता बता देता, वक्त रहते ही जो है मैं उस समझौते से निकलकर इस व्यक्ति का साथ दे पाता, वक्त रहते ही जो है मैं अपने गुस्से को कंट्रोल कर लेता, या वक्त रहते ही अगर मैं इसे जो है let go करने के बजाय इसे पाने की अगर मैं कोशिश करता तो आज जो है मुझे उसे हारने की ज़रूरत नहीं होती। तो बहुत सारी कुंठा, जिसे हम कहते हैं ना कि मन के अंदर बहुत सारी कुंठा इस व्यक्ति के अंदर जो है दबी हुई है और ये व्यक्ति खुद को माफ नहीं कर पा रहा। अब और बात और आपको मैं क्लैरिफाई करती हूँ कि ये व्यक्ति कौन हो सकता है। ये व्यक्ति वो है, देखो अब अब आपको बहुत क्लियर हो जाएगा। देखो इस कार्ड को अगर आप देखोगे ना, सेवन ऑफ पेंटिकल्स, ये क्या होता है, आपको एक पेड़ नजर आएगा, पेड़ के नीचे जो जो खाद हम डालते हैं ना ताकि पेड़ बड़ा हो, जो है वो बहुत ग्रो करे, यहाँ पर जो पेंटिकल्स दिखता है वो खाद का काम कर रहा है, यानी कि पैसा जो यहाँ पर दिख रहा है वही पैसा, यानी कि खाद का काम इस पैसे ने किया है और धीरे धीरे ये बढ़ रहा है, ये पौधा जो है अपनी शक्ल ले रहा है, बड़ा रूप ले रहा है। तो आपको समझना है कि इस व्यक्ति के साथ आपका रिश्ता ऑलरेडी बन चुका था। सबसे बड़ी बात यह है कि इस जन्म में भी अभी हाल फिलहाल भी आपने भी यहाँ पर कुछ पेंटिकल्स यानी कि कुछ मेहनत आपका, कुछ मेहनत इस व्यक्ति का, कुछ प्यार इसका, कुछ प्यार आपका, कुछ केयर इसका, कुछ केयर आपका, कुछ समय इसने दिया, कुछ समय आपने दिया, कुछ आपने इनको अंडरस्टैंड किया, कुछ इन्होंने आपको अंडरस्टैंड किया, यानी कि आप दोनों का जो है यहाँ पर इन्वेस्टमेंट नजर आता है। तो आप कैसे हम ये कह दें कि इस व्यक्ति को आप नहीं जानते, कैसे हम कह देगा इस इस व्यक्ति के साथ तो आपका रिश्ता थोड़ा सा बढ़कर फिर जो है खत्म हुआ है। खत्म होना नहीं कहूंगी मैं, इसे कहूंगी रुकना, है ना। कभी कभी खाद कम पड़ जाता है, पानी कम पड़ जाता है पौधे में, है ना, इसको अच्छी सनलाइट नहीं मिलती है, इसको अच्छी केयर नहीं मिलती है, तो पौधा बिना माली के क्या होता है, मुरझा जाता है। तो आप ही ये समझ लो कि शायद यहाँ पर बैलेंस नहीं था। सात तो हमेशा ऑड नंबर होता है, आप जानते हो। शायद आपने यहाँ पर चार लगाया, उसने तीन लगाया, शायद उसने तीन पेंटिकल्स लगाए, आपने चार लगाए, तो कहीं ना कहीं सेवन पेंटिकल्स ऑड नंबर को दिखाता है, यानी कि कहीं ना कहीं बैलेंस नहीं हो पाया, इक्वल जो है इन्वेस्टमेंट नहीं हो पाया, जिसकी वजह से ये रिश्ता क्या हुआ, आगे नहीं बढ़ पाया। पर अब इस कार्ड को देखकर आप समझ गए ना कि ये आपका सीक्रेट प्रशंसक कौन है, जो आपके साथ ऑलरेडी कनेक्शन बनाकर हटा है, जो ऑलरेडी आपके साथ रिश्ता बनाकर हटा है, जो ऑलरेडी आपके साथ आकर मेहनत करके, चंद दिनों का मेहनत करके फिर जो है इसने अपने कदम को जो है पीछे हटाया है और आप अकेले पड़ गए। तो सेवन ऑफ पेंटिकल्स ये बताता है कि इस व्यक्ति का और आपका जो रिश्ता है वो बढ़ नहीं पाया है और ये व्यक्ति जो है अभी भी इसी उम्मीद में है कि बाकी का जो इन्वेस्टमेंट है, बाकी का जो अब देना है इस रिश्ते में, वो अब मुझे देना है, मुझे इंतज़ार करना है, क्योंकि मैंने भी तो यहाँ पर कुछ इन्वेस्ट किया था और मैं नहीं चाहता कि मेरा दिया गया या मेरा किया गया जो काम है वो ख़त्म हो जाए। तो ये व्यक्ति वो है जो सिर्फ आपका admirer नहीं है, बल्कि इस रिलेशनशिप को भी आगे तक लेकर जाने की चाहत रख रहा है, इच्छाएं रख रहा है। अब और मैं आपको क्लैरिफाई कर देती हूँ, मतलब आपको ना मैं डिटेल में एक एक पॉइंट बताऊंगी जिससे आपको समझ में आएगा कि ये प्रशंसक आपका आखिर कौन है। यहाँ पर देखो सेवन ऑफ वैंड्स आया है। अब ऐसे भी यहाँ पर इसके मुंह पर तो जो है कहते हैं ना कि बोलती बंद हो गई है, इसकी हा-, इसकी हालत तो अभी ऐसी है कि काटो तो खून नहीं है ना, मन के अंदर इतनी चीजें हैं जो गले तक आकर रुक जाती है, अटक जाती है, है ना, निकल नहीं पा रही है जुबान से। तो देखो यहाँ पर ये व्यक्ति वो भी है जो आपके साथ अब डिसकनेक्टेड वाली अवस्था में है। <clears throat> Seven of wands हमेशा डिस्कनेक्शन को दिखाता है। डिस्कनेक्ट यानी कि अलग होकर, जुदा होकर, दूरी बनाने वाली एनर्जी होती है। तो अब आपको यहाँ पर ब्लॉक किसने किया है गाइस? देखो ये, ये बहुत अचंभित करने वाली बात है कि आपका प्रशंसक है और आपसे दूर भाग रहा है। क्यों दूर भाग रहा है? क्योंकि यहाँ पर जो है ये कहने के लायक खुद को नहीं समझता। क्यों कहने के लायक आपको नहीं समझता? क्योंकि इसने आपको हराया है, इसने आपको खोया है और खोकर जो है इस व्यक्ति का जो एक्सपीरियंस है, जो अनुभव है, वो इसे आपके सामने आकर अपने दिल की बात कहने नहीं दे रही है। समझ गए? ऊपर से तो यहाँ पर दो तगाड़ा, दो तगड़ा जो है यहाँ पर वर्ल्ड का साइकिल चल रहा है, डबल साइकिल चल रहा है, है ना, तो जिसने तो बहुत सारी चीजों को ऐसे भी रोक दिया है। तो सेवन ऑफ वैंड्स इस इंसान की <clears throat> उस एनर्जी को दिखाता है जहां पर आप दोनों के बीच में ना प्यार की बातें हो रही है, ना दोस्ती की बातें हो रही है, ना कॉल पर बातें हो रही है, ना मैसेज आदान प्रदान हो रहे हैं, कुछ भी नहीं हो रहा। आप जितना इस व्यक्ति के कांटेक्ट में जाने की कोशिश कर रहे हो वो सौ मीटर का फासला और बना लेता है, है ना। आप जितना इस व्यक्ति के करीब होते हो ये व्यक्ति और आपको जो है ब्लॉक करता है और आपसे दूर खिसकता है और आपके नज़रों से ओझल होने की कोशिश करता है। तो क्या आपकी नज़र में कोई एक ऐसा इंसान है जिसने अभी आपसे दूरी बनाई है, या नो कांटेक्ट के जोन में है, या लेस कांटेक्ट के जोन में है? बहुत बातें कहता भी है तो आधी अधूरी कहता है, दिल की बात समझ नहीं पा रहे हो, कोशिश करता है कि आपके सामने ही ना दिखे, कोशिश करता है कि आपसे भागता ही रहे। तो ये वो व्यक्ति आपके नज़र में कोई है क्या गाइस? देखिए मैं आपको बहुत सारे इशारे दे रही हूँ कि आपका सीक्रेट प्रशंसक कौन है। अब आपको बताते हैं कि आप दोनों के बीच में तो कनेक्शन इस्टेब्लिश हो चुका है कि आप दोनों ऑलरेडी कनेक्टेड हो, जानते हो, पहचानते हो, है ना। यहाँ पर नजर आया है कि जो नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आया है गाइज, है ना, और नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड क्या होता है कि इसके ना इसकी जुबान इसका साथ दे रही है, ना इसके कदम इसका साथ दे रहे हैं। इस व्यक्ति के लिए आप ना दूर का सितारा हो, है ना, दूर का तारा हो, दूर का चांद हो आप, जिसे पाना तो ये चाहता है पर उसे छूने की हिम्मत इस व्यक्ति को नहीं हो रही। इस व्यक्ति को लगता है कि आप इनके लिए सबसे, मतलब देखो ना, एक व्यक्ति है जो घोड़े पर बैठा है, उसने अपने जो है पेंटिकल को, यानी कि उस पैसे को जिसमें चमक आ रही है, उसे भी जो है इसने अपने हाथ में ले रखा है, पर ये आगे नहीं बढ़ पा रहा। कहने का मतलब ये है कि ये व्यक्ति बहुत सोचता है, बहुत ज़्यादा दिमाग में जो है चीज़ें घर कर जाती है, कदम नहीं उठ पाते, कदम बढ़ नहीं पाते, आगे नहीं चल पाता, ये जानते हुए कि मेरे लिए ये कितना इम्पोर्टेंट है। सब कुछ जानता है, सब कुछ पहचानता है, सब कुछ सोचता है, पर इसकी सोच जो है इतनी हावी हो जाती है कि इसके कदम जो है आगे नहीं बढ़ पाते आपकी तरफ। इतना जो है डरा हुआ, सहमा हुआ या कुछ तो है जो इस व्यक्ति को जो है रोक रहा है आपकी तरफ आने से। नाइट ऑफ पेंटिकल्स हमेशा ओवर थिंकिंग करने वाले इंसान की एनर्जी होती है, समझ गए, जिसे, जिसे मंजिल का ठौर ठिकाना नहीं होता, जिसे अच्छे बुरे का ज्ञान होते हुए भी कहीं ना कहीं जो है ये व्यक्ति खुद को कंफर्टेबल नहीं महसूस करता कि आगे बढ़ जाऊं। तो ये व्यक्ति अभी थिंकिंग प्रोसेस में आपकी तरफ आने के लिए लगा हुआ है। और एक आपको मैं बात कर बताती हूँ, क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है, थ्री ऑफ सोर्ड्स का काम कार्ड आया है। अब इसका ताल्लुक आपसे बहुत गहरा है गाइस। इसका ताल्लुक आपके साथ ऐसे है कि इस व्यक्ति ने शायद आ, कभी आपका दिल दुखाया है गाइस। देखो ये बहुत एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता रही हूँ। तीन तलवारों का कार्ड आया है जिसमें आप जानते हो कि जब भी तीन का कार्ड आए तो एक तो आप हो ही, दूसरा वो इंसान है, तीसरा कोई और है। तो कहीं ना कहीं इस व्यक्ति ने जानबूझकर हो या अनजाने में हो, कभी तो किसी बात से या किसी एक्शन से आपके दिल पर तकलीफ दी है, आपके दिल पर तलवार चलाई है, आपके दिल को तोड़ा है, आपके साथ ऐसे कभी ना भूल पाने वाले शब्दों का प्रहार आपको किया है, आपके दिल पर चोट ऐसी ज़बरदस्त मारी है कि जिसका घाव शायद अभी भी आपके दिल में पड़ा हुआ है। शायद आप इस व्यक्ति को माफ़ भी नहीं कर पा रहे हो। तो कहीं ना कहीं इस व्यक्ति के साथ आपका तो कनेक्शन है, आपके और उनके कनेक्शन के साथ साथ कोई तीसरा व्यक्ति भी यहाँ पर जुड़ा हुआ है जो आपको भली भांति जानता है, जो आप दोनों के कनेक्शन को भी जानता है, जो आप दोनों की स्टोरी को भी जानता है। सब कुछ जानते हुए भी कोई तो आया है आप दोनों के बीच में जिसने आकर यहाँ पर आप दोनों को सेपरेट किया है। अब सिर्फ ये थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड यहाँ नहीं है गाइज, यहाँ पर है क्वीन ऑफ सोर्ड्स का भी कार्ड जो फिर से जो है इसी कॉम्प्रोमाइज वाले कार्ड को दिखाता है। मैंने आपसे शुरुआत में ही कहा था कि ये व्यक्ति आपको पाना चाह रहा है पर पा नहीं सका है, और जब पा नहीं सका है तो इसने आपको भूलने की कोशिश की है, कहीं ना कहीं किसी के सामने समझौता किया है, झुका है, कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, सिग्नेचर किया है कि मैं दोबारा कभी उसको देखूंगा नहीं, कभी उसका नाम भी अपनी जुबान पर लेकर नहीं आऊंगा, मैं उसे भूलने की कोशिश करूंगा, आप जो कहते हो मैं वही करूंगा। तो कहीं ना कहीं एक यहाँ पर इंसान और निकल कर आया है जिसने आपके इस व्यक्ति को, जो आपका प्रशंसक तो है पर प्रशंसा करने की हिम्मत इसमें अब नहीं रही है, क्योंकि ये व्यक्ति डरा हुआ है। किससे डरा हुआ है? इसी क्वीन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी से डरा हुआ है। अब आप जानते हो कि क्वीन ऑफ सोर्ड्स TAROT में हम किसे कहते हैं, आप भली भांति जानते हो, मुझे अब बार बार इसे बताने की जरूरत नहीं है, फिर भी बता देती हूँ। कहीं ना कहीं जो है धर्म होता है, परिवार होता है, ट्रेडिशन होता है, लैंग्वेज होता है। आप दोनों बिल्कुल अलग अलग जगह से, अलग देश से, अलग सिटी से, शहर गांव से रहते हो, जहां पर आप दोनों की कुछ भी चीज़ें एक दूसरे के साथ मैच नहीं होती। और ये व्यक्ति जो भी है, माँ का बहुत प्यारा है, माँ से बहुत डरता है या परिवार की इज्जत खोने से बहुत ज़्यादा डरता है, ऐसा व्यक्ति ये नज़र आया है जिसे चू तक करने की हिम्मत नहीं होती, जिसे अपने अपने हक के लिए लड़ने की हिम्मत नहीं होती। वैसे ही इस व्यक्ति के थ्रोट चक्रा में ब्लॉकेज है, तो ये ना आपकी प्रशंसा कर पा रहा है, ना आकर आपको बता पा रहा है कि मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ, और ना ही ये उन लोगों को बता पा रहा है कि इसे आपकी ज़रूरत है। इन लोगों से भी ये व्यक्ति बोल पाने की क्षमता नहीं रख रहा। अब आप कहोगे कि ऐसा है तो फिर ज़रूरत क्या है प्रशंसा करने की, या ज़रूरत क्या है पीछे पड़ने की, या ज़रूरत क्या है किसी को पसंद करने की। तो आपको समझना है गाइस कि जब तक यहाँ पर आपका और इस व्यक्ति का कुछ अधूरा कर्मा खत्म नहीं होगा ना, जब तक ये साइकिल खत्म नहीं होगी ना, तब तक इस व्यक्ति में हिम्मत नहीं होगी। आप चाहे इसे पिन करते चले जाओ, आप इसे पीछे से लाठी मारते चले जाओ, नहीं बोलेगा। जब तक जो है कर्मा खत्म नहीं होगा ये व्यक्ति चू तक नहीं करेगा। पर आपके लिए गुड न्यूज़ इस रीडिंग में यही है कि कई लोगों का जो ये सीक्रेट प्रशंसक है वो अपने जुबान का ताला खोलने वाला है, क्योंकि उस ताले की चाबी यहाँ पर ऑलरेडी आ चुकी है, जिसे हम कहते हैं डेथ का कार्ड, और वो ये होता है रीबर्थ की एनर्जी, यानी कि अब खत्म, साइकिल खत्म, लाइफ साइकिल खत्म, जर्नी खत्म, आप दोनों के दुखों का अंत हो चुका है। क्योंकि जब भी वर्ल्ड के कार्ड के साथ डेथ का कार्ड आ जाए, समझ लो कि नया शुरुआत, नया जन्म, नया कनेक्शन, नया रिश्ता है ना, जितने भी दुविधाएं हैं, ब्लॉकेज है, रुकावटें हैं, सारी की सारी चीजें अब इसी कार्ड के साथ एंड हो गई है और इसी कार्ड के साथ अब नई जर्नी आप दोनों का जो है वेट कर रही है, आप दोनों को welcome करने के लिए तैयार है, यानी कि फिर से तैयार हो जाओ एक नई जर्नी के लिए। इस व्यक्ति में जो चीजों की ताकत नहीं थी ना, मैंने आपसे क्या कहा था कि ये व्यक्ति गुस्सेल बहुत है पर अपने आप को कंट्रोल करता है, अपने गुस्से से ये व्यक्ति शायद खुद डरता है तो कंट्रोल करता है कि ये चुप रहे, खामोश रहे, देखता चला जाता है। पर देखो यहाँ पर स्ट्रेंथ का भी कार्ड आ गया है जो ये बताता है कि गया, हवा हो गए वो दिन जब लोग इसे कंट्रोल करते थे, जब लोग इसे अपने वश में रखने की कोशिश करते थे, जो लोग इसे तोते की तरह जो है रट्टा लगाने के लिए कहते थे कि हम जो कहेंगे तुम्हें वो करना होगा, हम जो बोल रहे हैं वो तुम्हारे लिए सही होगा, वो दिन तो गए गाइस, क्योंकि यहाँ पर स्ट्रेंथ का कार्ड बता रहा है कि अब बहुत हुआ, बर्दाश्त करने की जो क्षमता है बहुत हुई, यहाँ पर सेक्रीफाइस करने की जो क्षमता थी, समझौता करने की जो क्षमता थी, तुमने बहुत कर लिया। अब तुम्हें खुद के लिए जीना है, अब तुम्हें खुद के लिए सोचना है, अब तुम्हें जो है खुद के हिसाब से अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाना है। तो लियो की एनर्जी इस व्यक्ति में ये डेथ भी लेकर आ रहा है, यानी कि ट्रांसफॉर्मेशन, बदलाव। आप इस इंसान में ना ऐसी चीज़ें अब नोटिस करने लगोगे कि ये खुद जो है आपके सामने आकर जो है अपने मन का हाल भी बताएगा, आपका, आपके प्रशंसक है, आपको कितना इसने मिस किया है, आपको कितना भूलने की कोशिश की है, सब कुछ ये व्यक्ति आपके सामने आकर बयां करेगा, बोलेगा। क्यों बोलेगा? क्योंकि अब इसकी जो हिम्मत पहले पस्त हो गई थी, जो हिम्मत जवाब दे गई थी, वो हिम्मत इस व्यक्ति में यही जो है रिबर्थ वापस लौटा रहा है, ताकि ये व्यक्ति आकर जो है आपके सामने सारी कुछ, सारी चीज़ें बता सके और ये स्टैंड ले सके, ये आपकी तरफ बढ़ सके।
तो आपको मैंने बहुत सारी चीज़ें बताई है, अब आपको बस ये देखना है कि ये व्यक्ति कौन है, क्योंकि मैंने आपको एक एक करके सब कुछ थर्ड पार्टी की बात बता दी। नया कनेक्शन है ये तो बिल्कुल सोचना भी मत कि कोई नया इंसान है जिसे आप कभी मिले नहीं, जिसे कभी देखा नहीं, जिसकी बातें, जिसकी आवाज़ तक नहीं सुनी, लड़का है या लड़की है आप नहीं जानते हो, ऐसा बिल्कुल मत कहना। यहाँ पर ये वो व्यक्ति है जिसके साथ आपका रिश्ता रुका हुआ है, बनकर रुका है, बनकर टूटा है, समझ गए? और किसी और की वजह से टूटा है, ये भी आपको मैं बता रही हूँ। क्यों क्यों टूटा है? क्योंकि इस व्यक्ति में आपको, आ, आपको आगे लेकर जाने की, आपको जो है आपके कनेक्शन के बारे में दुनिया को बताने की इस व्यक्ति में वो काबिलियत ज़रा सी भी नहीं थी, पर वो समय यहाँ पर ईश्वर इसे दे रहे हैं। तो चलिए इस डेक से कुछ देखते हैं क्या है और कुछ क्लैरिफाई हो जाएगा हमें। फोर ऑफ सोर्ड्स भी हमें दिखाता है, याद है आपको? <laughs> बॉटम ऑफ द डेक में। इसके साथ तो आपका ब्रेकअप या सेपरेशन भी हुआ है इसी जन्म में, इसी समय। सपोर्ट, देखिए कितना खूबसूरत जो है एनर्जी आया है आपके लिए। सपोर्ट आप दोनों का एक दूसरे के लिए हमेशा रहेगा गाइस, जब तक आप दोनों इस जर्नी का हिस्सा हो, जब तक आप दोनों एक नहीं हो जाते, जब तक आप दोनों पिछली अधूरी जो आप दोनों की ज़िंदगी रही है ना, आधी अधूरी ज़िंदगी जो कभी पूरी नहीं हो पाई, आधे अधूरे सपने, आप दोनों को एक दूसरे के सपोर्ट के साथ ही आगे बढ़ना है। एक दूसरे की मदद करते हुए, एक दूसरे के हाथों को पकड़ते हुए, दुख में सुख में, बुरे वक्त में, मुसीबतों में एक दूसरे का हाथ पकड़ने के लिए ही जो है आप दोनों का जीवन है गाइस। वरना जो है आप दोनों ऐसे ही कष्ट झेलते रहोगे, ऐसे ही जो अगर हाथ छूट गया ना एक बार भी, तो फिर आप दोनों की ज़िंदगी ऐसे ही बीतने वाली है। इसीलिए एक दूसरे को सपोर्ट आप लोग करोगे तभी जाकर इन मुसीबतों से आप निकलोगे, एक अपना जो है दुनिया आप लोग बनाओगे, है ना। और ये व्यक्ति आपको बहुत पसंद करते हैं, आपके सीक्रेट admirer भी है, बस वक्त के मारे हैं, कर्मा के मारे हैं, थर्ड पार्टी के मारे हुए हैं, बेचारा करे तो क्या करे। कुलचा है, कुछ कुचला है इस व्यक्ति ने ना, अपनी भावना को कुचला है, देखो कंट्रोल कर रहा है ये बहुत। Twin flame is near, wow, बहुत अच्छा संकेत। अगर आप लोग किसी के साथ एक जुड़वे कनेक्शन में हो, ट्विन फ्लेम के सफर में हो, बहुत जल्दी देखो ये शायद इम्पोर्टेंट सोलमेट जो है कार्मिक से भी ज़्यादा ट्विन फ्लेम के लिए ही इम्पोर्टेंट स्पेशली मैसेज आया है। तो डेथ का कार्ड शायद इनके लिए ज़्यादा असर करे। अगर आप ट्विन फ्लेम के साथ जुदा हुए हो तो ये व्यक्ति आपके बहुत करीब आ चुका है गाइस। देखिए आप दोनों की उड़ान, आप दोनों की जर्नी सब एक साथ है। दिख रहा है आपको ट्विन फ्लेम is near आ चुका है आपका पार्टनर जो आपको पहचान नहीं पा रहे थे अब तक।
तो चलिए आज प्रशंसा की बात है तो हम देखते हैं कि क्या है जो इसे आप में पसंद है। <clears throat> मैसेज क्या देना चाहता है ये व्यक्ति। होठ तो सिले हुए हैं, गले में भी जो है खराश है, है ना। तो चलिए मैसेज के जरिए इसे और समझने की कोशिश करते हैं। <clears throat> I want to hold you, ये व्यक्ति आपको कसकर पकड़ना चाहते हैं, चाहे आपके हाथों को हो, चाहे आपको बाहों में हो। ये व्यक्ति आपको बहुत आ, आ, मतलब शायद ये आप व्यक्ति आपको पकड़कर ये व्यक्ति आ, कुछ कहना चाहता है, रिलैक्स होना चाहता है, रोना चाहता है। ये व्यक्ति आपको टच करना चाहता है। शायद इस व्यक्ति के मन में ये इच्छा है गाइस जो आ, ये व्यक्ति आपसे कह नहीं पा रहा पर कहना चाहता है that I want to hold you, मैं तुम्हें अपने बाहों में भरना चाहता हूँ या मैं तुम्हें कसकर पकड़ना चाहता हूँ। इसकी इच्छा है, सीक्रेटली ये ऐसा फील करते हैं। I love when you flirt with me. देखो फिर से मैं आपसे कह रही हूँ कि इस व्यक्ति का आपके साथ कनेक्शन है गाइस, जानते हो, पहचानते हो, रिश्ता भी रहा है, है ना। मैं ये नहीं कहूँगी कि प्यार का ही रिश्ता रहा है, पर रिश्ता बनकर जो है टूटा है, है ना। तो ये आपसे आपके साथ फ्लर्ट भी कर चुका है ये व्यक्ति, आपके साथ चुलबुली हरकतें भी कर चुका है ये व्यक्ति, या आपने इसके साथ कभी हंसी मजाक किया हो, आपने कभी इसके साथ रोमांस की बातें की होगी, रोमांटिक बातें आपने इससे कभी की होगी जो इस व्यक्ति को बहुत पसंद है, पर क्या करे, मन की बातें दिल तक नहीं पहुंचा पा रहा ये व्यक्ति आपको। I am afraid of, और एक आपको इशारा मिल गया ईश्वर की तरफ से, और ये कह रहे हैं कि मुझे कमिटमेंट से बहुत डर लगता है साहब, थप्पड़ से डर नहीं लगता। ये भी आपने सुना होगा। तो ये व्यक्ति वो है जो आपके साथ ऑलरेडी शायद कमिटमेंट वाले रिलेशनशिप में भी आया था गाइस, और इसने शायद आपको कमिटमेंट देने से इनकार किया होगा, आपको ना कहा होगा, आपको नो किया होगा। तो देखो फिर से रिश्ता कायम हो गया। ये वो व्यक्ति है जो किसी से डरता है और आपको कमिटमेंट देने से घबराता है। भले ही वो दुनिया के, दुनिया की मार सह लेगा, पर कमिटमेंट से लेकर ये व्यक्ति थोड़ा फोबिक, फोबिया में है, थोड़ा सा डर के साए में है। तो ये व्यक्ति वो है जो आपका प्रशंसक है, सीक्रेटली आपको एडमायर भी करता है, आपको पसंद भी करता है, रिलेशनशिप की चाहत भी रखता है, पर डरता भी है। पर ये डर सारे काफूर होने वाले हैं, ये डर सारे हवा होने वाले हैं, हटने वाले हैं। <clears throat> इस इंसान के बीच की ब्लॉकेजेस ही ये डर है।
समझ गए? और ये डर पैदा किया है इसी कर्मा के कुछ साइकिल ने, और ये खत्म हो रहा है डेथ के इस कार्ड ने हमें बता दिया है। तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आप समझ गए हो कि आपका सीक्रेट admirer कौन है। सबसे पहले तो इसने आपको भगाने की कोशिश की है, आपको भूलने की कोशिश की है, ये सबसे बड़ा हिंट है आपके लिए। कौन है ये व्यक्ति आप खुद समझ जाओ। <coughs> तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। <coughs> आई होप आपको समझ में आई है, आई होप आपको पसंद आई है। तो प्लीज़ एक लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब कर दीजिए गाइज। इतना कहते हुए मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइज।